सिलेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड की बात करता हूं ना, जब मैं सिलेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड्स की बात करता हूं, तब मैं कहता हूं कि सबसे पहली बात तो किसी भी सेल में कोई भी जो इलेक्ट्रोड सिलेक्ट किया जाता है ना, बेसिकली सेल में ही इलेक्ट्रोड्स क्या किए जाएंगे भाई, सिलेक्ट किए जाएंगे। और अगर सेल में इलेक्ट्रोड्स सेलेक्ट किए जाएंगे तो मैंने दो टाइप के सेल पढ़े थे। पहला मैंने सेल पढ़ा था कौन सा रे, जिसे मैंने electrochemical cell बोला था, ठीक है भाई, या मैंने इसको क्या बोला था रे, गैल्वेनिक सेल बोला था। क्या बोला था रे, गैल्वेनिक सेल बोला था, या मैंने इसको वोल्टेइक सेल बोला था, ठीक है भाई। मैंने कल इन सेल की चर्चा करी थी, लेकिन मैंने इसी, इसी एग्जांपल के थ्रू मैंने, अ, कल एग्जांपल थ्रू बताया था कि मैं जिंक को एनोड लेता हूं और किसको, कॉपर को मैं कैथोड लेता हूं। तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि अगर कभी भी आपको electrochemical cell बोलूं, इसको दूसरी फॉर्म में आज हम चर्चा करने वाले हैं फुल सेल के रूप में, ठीक है ना। तो अब इसके केस में आपको क्या ध्यान रखना है कि electrochemical cell में the selection, the selection criteria of electrodes is not on the, is not on the basis of their polarity or charge. ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है भाई, क्लियर आ रही ना ये? देखिए जो सिलेक्शन क्राइटेरिया इलेक्ट्रोड्स में वो कोई भी चार्ज या पोलरिटी नहीं है, वो कोई भी चार्ज या पोलरिटी के बेस पे मैंने ऐसा नहीं कहा था, मैंने ऐसा नहीं कहा था, मैंने ऐसा नहीं कहा था, मैंने ऐसा नहीं कहा था कि ये जो मैंने दो कल डब्बे लिए और मैंने मान के चलिए मैंने यहां पे क्या, मैं सिंपल एनोड को डिफाइन कर रहा हूं रे, जिंक सॉलिड था और इसमें कॉपर सल्फेट की क्या थी, सॉल्यूशन थी, जिंक सॉरी जिंक सल्फेट की सॉल्यूशन थी, ठीक है ना। और इसमें क्या था, कॉपर का डिब्बा था, कॉपर का इलेक्ट्रोड था, और कॉपर इस डिब्बे में कौन थी रे, इस डिब्बे में कॉपर सल्फेट की क्या थी, सॉल्यूशन थी। लेकिन याद करो कल मैंने एक ट्रिक बताई थी, R R C P, R मतलब राइट में, ठीक है ना, आर मतलब रिडक्शन, सी मतलब कैथोड, ठीक है भाई, और पी मतलब पॉजिटिव, ठीक है ना। तो मैंने कहा था कि हम नेक्स्ट लेक्चर में इसकी चर्चा करेंगे, तो ये ध्यान रखना कि मैंने इसको पॉजिटिव डिफाइन किया या मैंने इसके इस एनोड को नेगेटिव डिफाइन किया, इस एनोड को नेगेटिव या इस कैथोड को पॉजिटिव, मैंने चार्ज या पोलरिटी के बेसिस पर मैंने एनोड या कैथोड डिफाइन नहीं किए। अब बात आती है तो किसके बेसिस पर ऐसे क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया थे, तो ध्यान रखना यहां पे मैं कंटिन्यू कर रहा हूं रे। देख भाई, जब मैं कहता हूं कि मैंने कल एक चर्चा करी थी कि स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल था, क्या था रे, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल था, और उसको हम दो टर्म में मैंने कल बताया था कि स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को हम दो टर्म में पढ़ते हैं। पहली टर्म कौन सी है, ई नॉट ओपी, और दूसरी टर्म कौन सी भैया, ई नॉट आरपी। ठीक है, तो सीधी सी बात यह है कि अगर मुझे कभी भी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में पूछने लगे कि मैं एनोड कैथोड कैसे डिसाइड करूंगा, तो ध्यान रखना वो हमेशा किसके बेसिस पर डिसाइड किए जाते हैं रे, या तो स्टैंडर्ड किसकी, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू पर, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू पर, और या फिर स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल वैल्यू पर। बात समझ में आई नहीं आई? इसका मतलब अगर मैं कहूं कि मैं स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू के ऊपर क्या कर रहा हूं, डिसाइड कर रहा हूं किसको, selection criteria of electrode in the galvanic cell, तो मैं कहूंगा जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा, तो मैंने कल बताया था उसकी इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी ज्यादा, और अगर उसकी इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी ज्यादा, इसका मतलब उसको मैंने कल क्या नाम दिया था भैया, उसी को मैंने कल कैथोड नाम दिया था। और यही कहानी कल यहां पे हो भी रही थी कि कॉपर टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन खा के कॉपर सॉलिड में जाता था, और यही कहानी यहां पे हो भी रही थी कि जिंक सॉलिड दो इलेक्ट्रॉन निकालता था जिनको ये कॉपर खाता था। इसी प्रोसेस को मैंने एनोड पे डिफाइन किया था और इसी प्रोसेस को मैंने कैथोड पे डिफाइन किया था। अगर यहां तक सब कुछ क्लियर है तो एक बार नोट डाउन कर लेंगे। ये कहानी किसकी है कि कभी भी पोलरिटी या चार्ज के बेस पर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में इलेक्ट्रोड्स डिफाइन नहीं किए जाते। किसके बेसिस पर किए जाते हैं? या तो E naught oxidation potential value या E naught reduction potential value. मतलब कि ई नॉट कौन सा है तो सेल पोटेंशियल ही, लेकिन स्टैंडर्ड कंडीशंस पे क्या है, सेल पोटेंशियल है। नोट डाउन कर लें भाई, फिर मैं अगली स्लाइड पे चलना चाहूंगा। चलिए भाई, तो ये जो मेरा किसका था, ये सिलेक्शन क्राइटेरिया था of the electrodes in the full cell. चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं अब हम। चलिए दोस्तों, मैंने बताया था कि बेसिकली जब मैं सेल्स पढ़ता हूं तो मैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में दो टाइप के सेल्स से मेरा डीलिंग थी। या तो मेरे पास कौन सा था रे, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल था, ठीक है ना, और दूसरा मेरे पास कौन सा था रे, इलेक्ट्रोलिटिक सेल था।
जब मैं इलेक्ट्रोलिटिक सेल की बात करता हूं, सुनना रे, ये बहुत पढ़ लिया इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के बारे में बहुत सुना है, ठीक है ना। अब थोड़ा सा फोकस करता हूं इलेक्ट्रोलिटिक सेल्स पे और लेक्चर को थोड़ा सा और इंटरेस्टेड बनाते हैं रे। देखना, जब मैंने बताया था कि अगर मैं इलेक्ट्रोलिटिक सेल्स की बात करूं तो पहली बात तो ये प्रोसेस कौन सी होगी भैया, ये नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस थी, पहली बात। दूसरी बात क्या थी, वो ये थी कि ये कौन सी एनर्जी को, ये स्टोर्ड इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, स्टोर्ड इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें, केमिकल एनर्जी में। बात समझ में आ रही है भाई? इसका मतलब, इसका मतलब ये होगा कि अगर मैं इस इलेक्ट्रोलिटिक सेल में क्या पढ़ूं, तीसरा पॉइंट पढ़ूं क्या, selection criteria of the electrodes. इसका मतलब इसमें इसकी तरह तो डिसाइड मैं नहीं कर सकता कि इलेक्ट्रोलिटिक सेल में सेम क्राइटेरिया होगा, ना ना भैया ऐसा तो नहीं होगा रे। इसका मतलब इसमें क्या होगा, तो इसके लिए हमेशा ध्यान रखना कि in the case of electrolytic cell, in the case of electrolytic cells, electrodes are decide on the basis of their attachment of battery. बात समझ में आ रही है नहीं आ रही भाई? बोल दो भाई, बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? मतलब कि इस चीज को मैं अगर यहां पे बताऊं तो थोड़ा इधर देखना भाई, यहां पे देखो मैंने क्या लिया, मैं इलेक्ट्रोलिटिक सेल को डिफाइन कर रहा हूं। मैंने एक इलेक्ट्रोड, दो इलेक्ट्रोड लिए, उनको सिंपल बैटरी के थ्रू जोड़ दिया, ठीक है ना, ठीक है, जोड़ दिया भाई। इसमें मान के चल मैंने ये क्या ले ली, सिंपल मैंने NaCl की क्या ले ली, सॉल्यूशन ले ली, ठीक है ना, कौन सी मॉल्टन सॉल्यूशन ली मैंने, मान ले, ठीक है भाई। मैं कह रहा हूं कि ये जो है ये एनोड है, मैं क्या कह रहा हूं कि ये एनोड है और मैं ये कह रहा हूं कैथोड है। तो इसमें हमेशा ध्यान ये रखना, प्रोसेस तो वो ही रहेगी, प्रोसेस तो वो ही रहेगी कि कभी भी अगर सिलेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड करना है तो वो चार्ज और पोलरिटी के बेसिस पे ना होकर किसके ऊपर था रे, प्रोसेस के ऊपर। कौन सी प्रोसेस, मतलब कि एनोड का काम क्या था, ऑक्सीडेशन करना, कैथोड का काम क्या था, रिडक्शन करना, ठीक है ना। लेकिन अब मैं एनोड कैथोड अगर डिफाइन करने चलूं तो वो तो प्रोसेस के बेसिस पे था, लेकिन अगर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में मैंने क्या क्या बताया, on the basis of standard reduction potential, और इलेक्ट्रोलिटिक सेल में मैंने क्या बताया, on the basis of attachment of the battery. मतलब कि अगर मैं इनमें पॉजिटिव और नेगेटिव डिफाइन करने चलूं तो यहां पर एनोड क्या होगा, क्योंकि ये किससे अटैच है भैया, बैटरी के बड़े और पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच है, यही बात मैंने यहां पे बताई। तो एनोड इस केस में क्या हो जाएगा रे, पॉजिटिव, और इस केस में किससे अटैच है, बैटरी के छोटे टर्मिनल से अटैच है, तो ये क्या हो जाएगा भैया, नेगेटिव।
बोलो भाई, यहां तक कोई दिक्कत हो आप पूछ सकते हैं। मैंने सिर्फ दो ही बातें बताई हैं अभी तक दस मिनट में कि कैसे सिलेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड किया जाता है किसी भी सेल में, चाहे वो तेरे पास electrochemical cell है और चाहे वो तेरे पास कौन सा है रे, इलेक्ट्रोलिटिक सेल है। अच्छा भाई, अगर यहां तक बात क्लियर है तो सबसे बड़ी दिक्कत जो आएगी ना पेपर में, वो आएगी कि वो तुझसे ऐसा सवाल पूछेगा नहीं, वो तुझसे पूछेगा सेल रिप्रेजेंटेशन की कहानी। क्या पूछेगा भाई? सेल रिप्रेजेंटेशन की कहानी। लेकिन सेल रिप्रेजेंट करने में भी सबसे बड़ा दिक्कत कौन देता है? अभी हम जिसकी चर्चा कर रहे थे electrochemical cell में कि भैया देख, electrochemical cell में कौन बताता है तुझे कि ये एनोड या कैथोड होगा, कौन बताता है रे? या तो तू ई नॉट आरपी लिख, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल लिख, या तू ई नॉट ओपी लिख। बात समझ में आ रही है? ठीक है ना। अब सीधी सी बात है कि electrochemical cell अपने आप में क्या है, एक फुल सेल है। अभी आगे चैप्टर में आएगा, अभी इसी लेक्चर में बताऊंगा कि फुल सेल क्यों है, ठीक है ना। इसका मतलब तुझे क्या हो गया, इसका मतलब ये होगा कि अगर तुझे ई not cell पता है तो तू बहुत सारी बातें बता सकता है। कौन कौन सी बातें बता सकता है? अगर ई not cell तू निकालना जानता है, ई not cell मतलब स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, दूसरी भाषा में बोलूं ऐसा सेल पोटेंशियल जो स्टैंडर्ड कंडीशन पे निकाला जाता है, वन एटीएम प्रेशर पे, वन मोलर कंसंट्रेशन पे, इन कंडीशंस में जो पोटेंशियल निकाला जाएगा सेल का, उसे मैं क्या कहूंगा, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहूंगा। अगर तू ये निकालना जान जाए तो तू बता सकता है कि ये सेल कंस्ट्रक्ट होगा या नहीं होगा। इंट्रोडक्शन वन देखियो लेक्चर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का, वहां मैंने बताया ये बात कि हम सीखने वाले हैं। ई not cell अगर तू ये निकालना जान जाएगा तो तू कंस्ट्रक्शन ऑफ सेल बता देगा। अगर तू कंस्ट्रक्शन ऑफ सेल बता देगा तो किसी भी jee मेन का या तू neet का एक क्वेश्चन जरूर पाएगा कि क्या पाएगा कि कौन सा बेहतर ऑक्सीडाइजिंग POWER होगी किसकी, या कौन सा बेहतर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा।